प्रादेशिक समाचार एकांश भोपाल से प्रस्तुत है सागर जिले की चिट्ठी। आलेख विनोद आर्य, वाचक स्वर संयुक्ता बैनर्जी। सागर जिले में केंद्र और राज्य सरकार की जन कल्याणकारी नीतियों को आमजन तक पहुँचाने और लाभ दिलाने के लिए स्थानीय प्रशासन और जनप्रतिनिधि लगातार प्रयासरत हैं। पिछले दिनों मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने सागर से डिफॉल्टर किसानों की ब्याज की राशि माफ करने की योजना की शुरुआत की। इससे मध्यप्रदेश के दो लाख रुपए तक के ऋण वाले ग्यारह लाख उन्नीस हजार डिफॉल्टर किसानों की ब्याज राशि करीब दो हजार एक सौ तेईस करोड़ रुपए का ब्याज माफ होगा। मुख्यमंत्री श्री चौहान ने दो किसानों पंचमलाल और जुगरेन्द्र झल्लू का आवेदन भरकर मुख्यमंत्री कृषक ब्याज माफी योजना का शुभारंभ किया। पिछले दिनों मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने सागर में आयोजित कुशवाहा समाज के संभागीय संमेलन में 10 करोड़ की लागत से लव कुश मंदिर और धर्मशाला के निर्माण की घोषणा की। मंदिर के लिए पांच करोड़ और धर्मशाला के लिए पांच करोड़ रुपए राज्य सरकार द्वारा दिए जाएंगे। इसके साथ ही मुख्यमंत्री श्री चौहान ने मध्यप्रदेश में कुशवाहा समाज कल्याण बोर्ड के गठन की घोषणा भी की। बोर्ड के अध्यक्ष को मंत्री का दर्जा दिया जाएगा। मुख्यमंत्री ने बताया कि ऐसे युवा जिनको पढ़ाई के बाद रोजगार उपलब्ध नहीं हुआ है, उनको काम सीखने के लिए स्थान तय किए जा रहे हैं। काम सीखने के दौरान उन्हें आठ हजार रुपए प्रतिमाह दिए जाएंगे। सम्मेलन में मुख्यमंत्री ने सागर जिले के लिए आठ सौ पैंसठ करोड़ इक्यानवे लाख रुपए लागत की तीन नल जल योजनाओं का भूमिपूजन किया। मुख्यमंत्री ने कहा कि हमारी सरकार ने रहली में उद्यानिकी महाविद्यालय खोलने की पहल की है, जिसकी प्रक्रिया चल रही है। उन्होंने कुशवाहा समाज का आह्वान किया कि वे अपने प्रतिभाशाली बच्चों की बेहतर पढ़ाई की दिशा में प्रयास करें। मेडिकल इंजीनियरिंग कॉलेज में प्रतिभाशाली गरीब बच्चों के प्रवेश होने पर उनकी फीस राज्य सरकार भर रही है। इस अवसर पर लोक निर्माण मंत्री गोपाल भार्गव, नगरीय विकास और आवास मंत्री भूपेन्द्र सिंह, राजस्व और परिवहन मंत्री गोविंद सिंह राजपूत, प्रभारी और सहकारिता मंत्री अरविंद भदौरिया उपस्थित थे। सहकारिता और लोक सेवा प्रबंधन और जिले के प्रभारी मंत्री अरविंद सिंह भदौरिया ने कलेक्टर सभाकक्ष में आयोजित बैठक में अधिकारियों को निर्देश दिए कि मुख्यमंत्री जन सेवा अभियान के द्वितीय चरण का जिले में बेहतर क्रियान्वयन सुनिश्चित किया जाए। बैठक में कलेक्टर दीपक आर्य ने बताया कि पहले चरण में 17 सितंबर से 31 अक्टूबर तक चलाए गए अभियान के तहत ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में नौ सौ अट्ठासी शिविर लगाकर सोलह हजार तीन सौ अट्ठारह आवेदनों का निराकरण किया गया। इस दौरान नवाचार के रूप में तीस लेबर रूम का उन्नयन किया गया। बैठक में प्रभारी मंत्री ने जल जीवन मिशन की प्रगति की जानकारी ली और निर्देश दिए कि ग्रीष्म में कहीं पर भी पेयजल की दिक्कत न हो। बैठक में जनप्रतिनिधियों ने अपने क्षेत्र की समस्याओं के बारे में अवगत कराया, जिस पर प्रभारी मंत्री ने अधिकारियों को तत्काल कार्रवाई करने के निर्देश दिए।
प्रधान जिला और सत्र न्यायाधीश और अध्यक्ष जिला विधिक सेवा प्राधिकरण अरुण कुमार सिंह के मार्गदर्शन में नेशनल लोक अदालत का आयोजन जिला मुख्यालय सहित सभी तहसील न्यायालयों में किया गया। नेशनल लोक अदालत के लिए संपूर्ण जिले में कुल 45 खंडपीठों का गठन किया गया, जिसमें न्यायालय में लंबित प्रकरणों में से आठ सौ निन्यानवे प्रकरण और प्री लिटिगेशन के एक हजार चार सौ बहत्तर प्रकरणों का निराकरण राजीनामे के आधार पर किया गया। नगरीय विकास और आवास मंत्री भूपेन्द्र सिंह ने नगर निगम के द्वारा एक सौ अट्ठावन करोड़ की लागत से तैयार किए गए प्रधानमंत्री आवास शहरी मेनपानी कनेरादेव में गृह प्रवेश कराया। इस मौके पर मंत्री भूपेन्द्र सिंह ने कहा कि प्रधानमंत्री NARENDRAMODI द्वारा देश में स्मार्ट सिटी बनाने का काम किया गया और मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने सागर को स्मार्ट सिटी बनाने का काम किया है, जिससे आज सागर स्मार्ट सिटी के रूप में प्रदेश के चुनिंदा महानगरों की श्रेणी में शामिल हो रहा है। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री द्वारा पूरे प्रदेश में साढ़े नौ लाख मकान बनाने का संकल्प लिया गया है, जिसमें से साढ़े छह लाख मकान आवंटित हो चुके हैं। उन्होंने कहा कि मध्यप्रदेश सरकार विकास करने वाली सरकार है। इस अवसर पर सांसद राजबहादुर सिंह ने कहा कि अच्छे और साफ मन से काम करने वालों का भगवान भी साथ देता है। उन्होंने कहा कि सागर के विकास में मंत्री भूपेन्द्र सिंह का पूरा योगदान है। उनके मार्गदर्शन और निर्देशन में लगातार सागर प्रगति कर रहा है। जिले की चिट्ठी समाप्त हुई।